नशा तस्करों की अब खैर नहीं, जम्मू कश्मीर Police लगातार नशा तस्करों के ऊपर लगाम कसती हुई। नशा बेचने वाले, नशा लेने वाले, इस खबर को जरूर सुनिएगा। आप देख रहे हैं Samiksha News Network. नशा तस्कर अब सतर्क हो जाएं, जम्मू कश्मीर Police ने आपके ऊपर जाल बिछा रखा है। जहां पर भी नशा बेचने वाले या फिर नशा लेने वाले पाए जाएंगे, उनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई होगी। पिछले दिनों की बात करें तो जम्मू कश्मीर Police ने राजीव नगर जम्मू में नशा बेचने, बेचकर अपनी प्रॉपर्टियां बना रखे उन प्रॉपर्टीज को अटैच किया गया, जिसमें कि एसपी साउथ अजय शर्मा और उनकी टीम लगातार नशा तस्करों के ऊपर लगाम कसती हुई नजर आ रही है। वहीं आज की बात करें, कश्मीर घाटी के Baramulla से एक खबर निकलकर सामने आ रही है, जिसमें जम्मू कश्मीर Police ने लगभग 50 करोड़ का नशा जो है वो बरामद किया। और आप समझ ही सकते हैं कि 50 करोड़ का नशा अगर बरामद किया तो कितना ज्यादा कैश जो है वो भी उसके साथ बरामद किया गया है। तो इस खबर को आप साथ ही साथ शेयर करें और अपनी राय साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में दीजिए। और अब क्या पूरी खबर है वो आपको विस्तार से सुनाते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज जिला Baramulla से जो है वो 50 करोड़ का नशा जो है वो बरामद किया गया, जो कि जम्मू कश्मीर Police के द्वारा बरामद किया गया। वहीं पे आपको बता दें कि इसमें तीन लोग जो है वो मौजूद थे और उनके क्या कुछ नाम है, कहाँ के वो रहने वाले हैं और क्या कुछ उन्होंने किया, कैसे किया, पूरी उन्होंने जानकारी जो है वो एसएसपी को जो है, एसएसपी Baramulla को जो है वो दी। आपको बता दें कि एसएसपी Baramulla अशोक नागपुरे ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि उनको उड़ी थाने के Police स्टेशन में से जो है ये खबर मिली कि कुछ नशा तस्कर जो है वो यहाँ से जाने वाले हैं। जहीं पर, जहां पर आपको बता दें कि सूचना मिलने के बाद जो है वो तीन लोग सामने आए। पहले का नाम आपको बता दें महमूद अहमद नजर पुत्र मोहम्मद हसन नजर निवासी चरुंदा, ये पहले का नाम है। और दूसरे का नाम जो है वो है सजाद अहमद मलिक पुत्र मोहम्मद अमीन मलिक निवासी दनसे, दन, दनसी, दनसेदान। नशीले पदार्थों की तस्करी में जो है पाए गए दो लोग। जब इन दो लोगों को पाया गया उसके बाद जो है बातचीत जब Police ने इनके साथ की तो तब तीसरे का भी नाम जो है वो निकलकर सामने आया। वो भी आपको जरूर बताती हूँ। पहले आपको बता दूं कि इन दोनों के ऊपर जो है वो एफआईआर संख्या क्या कुछ लगी है। एफआईआर जो है इनके ऊपर लगी है 35/2024 U C, U C S oblique 2129। NDPS की इनके ऊपर जो है वो एफआईआर लगी है और मामला जो है वो दर्ज कर दिया गया और जांच जो है वो शुरू कर दी गई है। जो आपको मैं ये खबर बता रही हूँ, ये खबर जो है ये Baramulla की खबर है। वहीं पर आपको बता दें कि 50 करोड़ का नशा पदार्थ जो है वो इन लोगों से बरामद किया गया और साथ ही साथ इन लोगों से काफी ज्यादा मात्रा में जो है वो कैश भी बरामद किया गया। जहां पर मैंने आपको बताया, जब इन दो लोगों को Police ने हिरासत में लिया तो एक और का नाम निकलकर सामने आया, जिसका नाम फयाज अहमद हजाम, सन ऑफ मोहम्मद रफी हजाम, जो कि दनिसियादन के रहने वाला है। और आपको बता दूं कि जब इसका नाम सामने आया और जब इसके साथ जो है वो पूरी पूछताछ जो है वो की गई तो ये पता चला कि ये जो है रफी हजाम के बेटे पाकिस्तान से जो है वो संबंधित थे और तस्करी को कामयाब करना चाहते थे, पाकिस्तान से पदार्थ लाते थे और नशा पदार्थ लाते थे और जम्मू कश्मीर में जो है वो फैलाने का काम करते थे। तो मैं आपको ये खबर जो है ये Baramulla की बता रही हूँ, जिसमें कि आपको बता दे कि जब उस जो नशा जो है वो पाया गया, जब उसका वेट किया गया तो वो करीब 7.800 केजी बताया जा रहा है, जिसकी वैल्यू जो है वो 50 करोड़ अप्रोक्सीमेटली बताई जा रही है। और कैश की बात करें तो कैश जो है 12,63,500 कैश जो है इस समय अप्रोक्सीमेटली जो है वो बताया जा रहा है। ये जानकारी जो है ये एसएसपी Baramulla की तरफ से जो है अमोद अशोक नागपुरे की तरफ से दी गई, जब उन्होंने पत्रकारों के साथ बातचीत की। तो ये आप खुद ध्यान दे, ध्यान देकर ये खबर जो है वो सुन सकते हैं कि 50 करोड़ का नशा और करीब 13 लाख रुपए जो है इन लोगों से बरामद किए गए और पाकिस्तान से नशा पदार्थ लाकर जो है जम्मू कश्मीर में फैलाने की कोशिश कर रहे थे, युवाओं को बौखलाने की कोशिश कर रहे थे। और काफी ज्यादा युवा जो है आप देख सकते हैं इस समय नशे की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और अब सरकार जो है उन लोगों के लिए जो है वो अलग अलग ड्रग एडिक्टिव एडिक्शंस के जो है सेंटर्स खोल रही है कि वो बच्चे, वो युवा जो है वो नशे को छोड़ पाए। जहां पे सरकार जो है वो ये काम कर रही है और वहीं पर ये कुछ चंद लोग जो है वो पाकिस्तान से नशा लाकर जो है वो जम्मू कश्मीर के यूथ को खराब करते हुए नजर आ रहे हैं। तो इसीलिए मैंने खबर शुरू करते हुए पहले ही आपको सुनाया कि अब जो नशा बेचने वाले और नशा लेने वाले जो है वो दोनों के दोनों सतर्क हो जाए। और अगर अभी भी इस खबर को कोई सुन रहा है जो कि इस समय नशा बेच रहा होगा या फिर नशा ले रहा होगा, खबर को ध्यान से सुन लीजिएगा कि क्योंकि आपके ऊपर भी अब सख्त से सख्त कार्रवाई हो सकती है, क्योंकि जम्मू कश्मीर Police अब कोने कोने में जो है वो दिख रही है। काफी ज्यादा प्रॉपर्टीज जो है नशा बेच बेच कर लोगों ने जो है वो बनाई है और अब जम्मू कश्मीर Police जो है उन प्रॉपर्टीज को जो है वो अटैच कर रही है। तो अब आप लोग पैसा कमाने की छोड़ दीजिए और नशा जो है वो अब भूल जाइए, क्योंकि अब जम्मू कश्मीर Police जो है वो आप पर जाल बिठा चुकी है। अब आप जहां पर भी किसी भी गली कोने कूचे में दिखेंगे तो Police आपके तक पहुंचने में मिनट भी नहीं लगाएगी। तो जरूर अब जो नशा देखने वाले हैं, नशा बेचने वाले हैं और नशा लेने वाले हैं, वो जरूर इस खबर को सुनिएगा। और अगर कुछ लोग इस समय देख रहे हैं हमें जो नए अभी इस समय जुड़े हैं, तो इस खबर को आप साथ ही साथ शेयर करते जाइए कि उन नशा तस्करों के पास यह खबर पहुंचे, वो सतर्क हो, क्योंकि इन्हीं नशा तस्करों ने जो है जम्मू कश्मीर का यूथ जो है वो खराब किया है। तो नशा तस्करों, अब आप लोग ध्यान रखें, क्योंकि जम्मू कश्मीर Police अब आपको कोने कोने में दिखेगी, तो अब आप संभल कर रहे। तो जरूर इस वीडियो को शेयर करें, अपनी राय जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिए और ऐसी और तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहे Samiksha News Network के साथ। वीडियो जर्नलिस्ट पारस के साथ मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।